नमस्कार, बूर्निंग, बहुत सबागत है आप सभी का, मैं हूँ आपको साथ करेश्माय बुलिटिन के हम शुरुआत करते हैं बड़ी और एहम खबर के साथ 26 फरवरी को मद्यपरदेश का बजट आ सकता है जी हाँ मद्यपरदेश के बजट को लेकर मन्थन फिलाल जारी है और सीम लगाता अरविश शर्ग्यों के साथ चर्चा कर रहे हैं 26 फरवरी को सदन में पेश हो सकता है बजट वित्विभाग पर वित्विभाग इसकी पूरी तैयारियां कर रहा है 22 फरवरी से विधानसवा का सत्र शुरू होने जा रहा है तो ऐसी जानकारी मिल रही है कि मद्यपरदेश के बजट को लेकर मन्थन किया जा रहा है 26 फरवरी को मद्यपरदेश का बजट आ सकता है तो केंद्रियों बजट के बाद अब राज्यों का ब मन्थन जारी है, CM लगातार विशेशग्यों के साथ चर्चा कर रहे हैं, 26 वरबरी को सदर में बजट पेश हो सकता है, जिसमें विर्त विभाग फूरी तैयारियों में चुट किया है मन्थन जारी है, मेरे सहोगी शिबम अधिक अब्रेट्स के साथ जड़ चुके हैं, शिबम ये बताएं कि बजट में इस बार क्या खास रहने वाला है, क्योंकि जब ये पिटारा खुलेगा तो सभी वरगों को काफी जादा उमीदे है, क्या लगता है आपको कि किसको लेकर जादा प्रायरिटी दी जाएगी और विचार किया जाएगा. पेश करेंगे, अब इसको लेकर मध्यप्रदेश में लगातार तयारियां चल रही है, जो केंदरी बजट आया है, उसको भी काफी ध्यान से सुना, समझा, और उसके बाद मध्यप्रदेश सरकार अब अपना बजट तयार कर रही है. मुक्यमंतरी शिवरा सिंग चोहां ने बजट को लेकर कई मीटिंग्स की है, तमाम विशेश अग्यों और तसाच्टियों के साथ बाचित की है कि किस तरह से बजट को बहतर किया जा सकता है, कैसे अलग-अलग सेक्टर्स में जादा काम किया जा सकता है, कैसे रोजगार के अफसर जो है वो पैदा किये जा सकते हैं क्योंकि आत्म निर्भर मध्यप्रदेश के तहरत मुक्यमंतरी लगातार कोशिश कर रहे हैं कि लाखों की तादाद में युवाओं को रोजगार दिया जाए, तो इन सब चीजों को लेकर लगातार मन्थन चल रहा है, इसे सेक्टर्स हैं, जो काफी उमीदे लगाए बैठे हैं, अगर हम बात करें एजुकेशन की, हम बात करें हेल्थ सेक्टर की, तो इसमें क्या लगता है आपको, अगर बजट जब जिसमें मन्थन किया जा रहा है, तो कौन-कौन से एहम बिंदू उसमें हो सकते हैं? या फिर अलग अलग ग्री विभाग किया बात कर सकते हैं, मुख्यमंत्री का लक्ष यहां पर यही है, कि जादा से जादा रोजगार क्या उसर प्यदा हो, आप देखें कि सभी कलेक्टर्स को निर्देश दिये गए हैं, कि एक लाख अपने जिले में आप रोजगार की वि क्योंकि मध्यपिदेश में लगातार मांग उठ रही है, कि पेट्रोल डिजल पर जो सरकार वैट लगा रही है, उसे कम करना चाहिए, तो थोड़ी आम जनता को भी रहत होगी, तो उस बारे में भी देखना होगा कि सरकार किसी तरे का कोई फैसला लेती है, क्योंकि अंतरा पूर्ण बात आपने बताई कि रोजगार को लेकर हो सकता है, इसमें मंधन हो और बढ़ती महंगाई को लेकर इसमें चर्चा की जाएगी, एमपी में बजट के फायदे इसी दोरान बीज़ोपी गिनाएगी, कोशिश यही रहेगी, जब मंधन किया जा रहा है, मध्यपद पूर्देश सरकार, शे फरवड़ी से कारिक्रम की शिरुवात हो रही है, शुबा मेंने सयोगी लगातार चुड़े हुए है, शुबा माकेर इसके पीछे की मनशा क्या रही है, क्योंकि हमने लगातार देखा है, जैसे ही बजट आया, विरोधी दल हो चाया, आम इंसान भ जाएगी, लेकिन मिडल क्लास वर्क के लिए इसमें कुछ भी नहीं था, विपक्ष लगातार इसमें हमला भी कर रहा है, ऐसे में अब ये नया अभियान चलाया जा रहा है, इसके पीछे का मकसद मंशा क्या हो सकती है? इसके पीछे का सबसे बड़ा मकसद यही है, कि जो कॉंग्रेस लगातार प्रचार पर सार कर रही है, कि बजट बिलकुल ठीक नहीं है, मद्यमवर की कमर तोड़ कर रख दी है, अब ऐसी स्तिती में बीजेपी की यहाँ पर यही कोशिशे की जनता के बीच जाये जाये, जन यहाँ पर लगा कि खासा वीरोध हो रहा है, अधिकारियों को कहा गया, मंत्रियों को कहा गया कि आप किसानों के बीच जाये, गाउं में चौपाल जमाईए, किसानों से बादचित कीजिए, उन्हें ने किर्शी बिल के बारे में समझाईए, तो कुछ इसी तरच पर उससे 30% बजट बढ़ाया है, कोरोना का टीकल अग सबको लगने वाला है वैक्सीन, 30-35,000 करोड का बजट उसके लिए रखा है, इस तरह से अच्छी चीजे जो बजट की है, वो सारी के सारी जमता के बीच बीच बीचेपी लेकर जाएगी, ठीक है चुले, बने रहे और इसके साथी बीचेपी का अब यही मकसद है कि किस तरीके से ये जो केंद्रिया बजट है, इसके खोबियां, इसके फायदें जन्नता तक पहुंचाये जाएं